दोस्तों, लोग शादी क्यों करते हैं? ताकि उसका जो जीवन है वो सुखमय तरीके से बीते। अगर किसी की पत्नी बहुत ज़्यादा प्यार करती है तो उसको गालों पर चूमती है, उसको होठों को चूमती है, ज़्यादा से ज़्यादा उसके गालों पर दांत भी कभी-कभी काट लेती है। लेकिन आज की कहानी में एक पत्नी अपने पति के गाल पर नहीं दोस्तों, उसके गुप्तांग में यानी उसके प्राइवेट पार्ट पर इतनी जोर से दांत काट लेती है। लेकिन ऐसी क्या बात हुई जिसके वजह से उसकी पत्नी उसके प्राइवेट पार्ट पर ही इतनी जोर से अपनी दांत गरा दी, चुभा दी, काट लिया कि वो तड़प उठा। तो इस पूरी कहानी को जानने से पहले इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो नमस्कार, प्रणाम, मैं हूं विनोद झा और आप देख रहे हैं Vk Vardat Tak। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि Vk Vardat Tak की फैमिली जहां भी होगी अच्छी होगी, अपना ख्याल रख रही होगी। दोस्तों, आज की जो सच्ची घटना सुनाने जा रहा हूं, ये सच्ची घटना है मध्य प्रदेश की। मध्य प्रदेश के अंतर्गत एक जिला आता है जिसका नाम है मुरैना, और मुरैना जिला के अंतर्गत एक तहसील आता है जिसका नाम है जौरा। इसी जौरा तहसील में अनिल नाम का व्यक्ति रहता था। वो एक दिन सीधे अपने नज़दीकी थाने में जाता है और एसपी साहब के आगे हाथ जोड़ करके बैठ जाता है और एसपी साहब से गुहार लगाता है कि एसपी साहब, मुझे मेरी पत्नी से बचा लीजिए, मेरी पत्नी मेरे जान के पीछे पड़ी है, मेरे पूरे परिवार को परेशान करके रखी है। तो पुलिस पूछती है कि आखिर बात क्या है, क्यों तुम्हारी पत्नी तुम्हारे पूरे परिवार को परेशान करती है और तुम इतना ज़्यादा दुखी हो अपनी पत्नी से। दोस्तों, अपनी दुख के पीछे की कहानी जो अनिल बताता है पुलिस को, पुलिस जब सुनती है तो वो भी हैरान और परेशान रह जाती है। दोस्तों, अनिल पुलिस को कहती है कि सर, मेरी शादी लगभग दो साल पहले हुई है, अब तक तो चलो सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, लेकिन अब कुछ महीनों से मेरी जो पत्नी है वो फ़ोन कर कर के न जाने किस किस लोगों को मेरे घर पर बुलाती है। पहले तो हम लोग ये समझते थे कि हो सकता है कि इसका रिश्तेदार हो, वो अपने रिश्तेदार को अपने घर पर बुलाती है मिलने के लिए, तो हम लोग कुछ नहीं बोलते थे। लेकिन आए दिन बदल बदल करके जब लोग घर पर आने लगे तो अनिल अपनी पत्नी को एक दिन डांटता है और कहता है कि ये कौन सा तरीका हुआ, अगर तुम्हारे इतने ही रिश्तेदार हैं तो उसको अपने मायके में बुला करके मिल लिया करो, इस तरह मेरे इज्जत का कचरा क्यों कर रही हो। इतना सुनते ही दोस्तों उसकी पत्नी भड़क जाती है और उल्टे वही धमकी देने लगती है। वो कहती है, अगर मेरे पीछे तुम लोग पड़े और मेरे ऊपर ज़्यादा जोर से चिल्लाए तो मैं तुम्हें मैं तुम्हारे पूरे परिवार के ऊपर केस कर दूंगी।
वो इतना ज़्यादा गुस्सा हो जाती है दोस्तों। अनिल कहता है कि एक बार उसके पिताजी, जिसकी उम्र पचहत्तर साल है, उसके ऊपर भी वो की धोखाधड़ी की केस कर दिया था, छेड़खानी की केस कर दिया था। अब अनिल ये कहता है कि जब भी उसके परिवार के लोग या वो अपनी पत्नी को रोकता है, लोगों को घर पर नहीं बुलाने के लिए कहता है, तो उसकी पत्नी सीधे धमकी दे देती है और धमकी ही नहीं देती है, सीधे सौ नंबर पर फोन करके पुलिस को बुला लेती है। इससे उसके परिवार के लोग बेहद ज़्यादा परेशान थे। यहाँ तक तो ठीक होता है दोस्तों, लेकिन एक दिन बात इससे कहीं आगे बढ़ जाती है। एक दिन ऐसे ही किसी अनजान व्यक्ति को उसकी पत्नी फोन करके अपने घर पर बुलाती है। अब लाख समझाने के बाद लाख अनिल समझा लेता है, फिर भी फिर भी उसकी पत्नी नहीं मानती है, तो एक दिन बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है और एक दिन जब काम करके अपने घर में लौटता है और देखता है कुछ अनजान लोगों को, तो उसका गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच जाता है। इस पर उस दिन वो अपनी पत्नी को बहुत ज़्यादा डांटता है और बहुत ज़्यादा लतार लगाता है दोस्तों। पत्नी की इस हरकत के वजह से उसके समाज में बहुत ज़्यादा बदनामी हो रही थी। इस पर उसकी पत्नी के साथ कुछ ज़्यादा ही बहस हो जाती है, झगड़ा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और पत्नी भी बेकाबू हो जाता है। अब गुस्से में आकर के पत्नी उसका जो कपड़ा होता है उसको नीचे करके उसके जो प्राइवेट पार्ट होता है उसमें इतनी जोर से दांत काटती है कि अनिल के कंठ से चीख निकल पड़ता है और उसके प्राइवेट पार्ट से खून का फव्वारा छूटने लगता है दोस्तों। अब जैसे ही अनिल के परिवार वाले इस तरह का नज़ारा देखते हैं, माजरा देखते हैं, तो उसके माता-पिता के होश उड़ जाते हैं। वो जल्दी से अपने बेटे को हॉस्पिटल ले जाते हैं और हॉस्पिटल में जाकर के वो डॉक्टर साहब से कहते हैं कि डॉक्टर साहब जल्दी से मेरे बेटे का इलाज करिए, नहीं तो हो सकता है कि मेरा बेटा कहीं आज इस दुनिया को छोड़ कर ना चला जाए। अब जब डॉक्टर साहब उसके कमर से नीचे की तरफ उसकी नज़र जाती है डॉक्टर साहब की, तो देखते हैं कि नीचे का जो हिस्सा है, उसके कपड़े हैं, वो खून से लथपथ है, सब में खून लगा हुआ है। ये देखते हुए डॉक्टर साहब फौरन उसका इलाज करना शुरू कर देते हैं और जैसे ही उसके कपड़े हटाते हैं तो उसके जो प्राइवेट पार्ट था दोस्तों, उस पर बहुत ज़्यादा जख्म था, बहुत ज़्यादा खून बह रहा था। अनिल जोर जोर से कराह रहा था, चिल्ला रहा था। अब जब डॉक्टर खून को साफ करता है तो उसके ऊपर जो जख्म था, ये देखकर डॉक्टर के भी हालत ख़राब हो जाते हैं, वो भी शॉक्ड रह जाते हैं। क्योंकि दोस्तों डॉक्टर साहब अनिल के माता पिता को कहते हैं कि दरअसल इसके जो प्राइवेट पार्ट है वो इतनी बुरी तरह से जख्मी हो गया है, इसके लिए करीब एक दो नहीं तीन छोटे छोटे ऑपरेशन करने पड़ेंगे।
ये सुन के इनके परिवार वाले और ज़्यादा घबरा जाते हैं, लेकिन मरता क्या न करता। वो डॉक्टर साहब को कहते हैं कि डॉक्टर साहब चाहे कुछ भी हो जाए, आप मेरे बेटे को बचा लीजिए। फिर दोस्तों डॉक्टर उसका उपचार शुरू कर देते हैं। जब ये सारी बातें अनिल पुलिस को बताती है तो पुलिस भी ये सब सुन करके हैरान और परेशान हो जाती है, क्योंकि किसी के अगर दूसरे कोई व्यक्ति इस तरह का हरकत किसी के साथ करे तो समझ में आता है, लेकिन ब्याहता पत्नी जो लगभग दो साल से उसके साथ रह रही थी, वो इतनी निर्ममता तरीके से उसके प्राइवेट पार्ट पर दांत काटा था। ये देख करके पुलिस और डॉक्टर भी हैरान और परेशान हो जाते हैं। तो दोस्तों मेरा एक कहानी सुनाने का मतलब किसी के दिल को ठेस पहुंचाना नहीं है, किसी को परेशान करना नहीं है, किसी के दिल को आहत करना भी नहीं है। बस इसका मकसद सिर्फ यही है कि लोगों में जागरूकता फैलाई जाए, ताकि उनके साथ या उनके परिवारजनों के साथ किसी भी प्रकार की कोई अनहोनी न हो सके। तो दोस्तों आप लोग इस कहानी के बारे में क्या सोचते हैं, आप लोगों की क्या राय है इस कहानी के बारे में, आप लोग अपना विचार कमेंट्स के जरिए मेरे तक जरूर पहुंचाइएगा, क्योंकि मैं आप लोगों के कमेंट का बेसब्री से इंतजार करता हूं। तो दोस्तों ये थी आज की कहानी, मिलते हैं कल किसी दूसरी कहानी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।